नमस्कार दोस्तों, मैं विजयपाल एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने channel simple maths for you में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि ये चैनल हमने बनाया है Mathematics की नॉलेज को आप सभी तक पहुंचाने के लिए, और आप सभी के सहयोग से हम अपने उद्देश्य में काफ़ी हद तक कामयाब भी हुए हैं। इसी प्रकार आपका सहयोग मिला तो हम Mathematics को आप तक पहुंचाने का जो बीड़ा हमने उठाया है उसमें हम ज़रूर पूरे पूरे कामयाब होंगे। आज का जो वीडियो है वो आधारित है त्रिभुज पे, त्रिभुज की विशेषता पे। हमने अपने चैनल पे एक वीडियो सीरीज शुरू कर रखी है जिसमें हम त्रिभुज के बारे में पूरे वीडियो बनाते हैं। त्रिभुज के बारे में दो लेसन हमने पहले देखे हैं। इसके अलावा एक विशेष वीडियो हमारे व्यूअर्स की डिमांड पे सीपीसीटी रूल का बनाया था, वो है। आज इसका हम तीसरा लेसन करेंगे त्रिभुज की विशेषता, जिसमें हम त्रिभुज की दो तीन विशेषताओं के बारे में जानेंगे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो को लास्ट तक देखिए, फुल आवाज़ में देखिए। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आप किसी भी प्रकार के वीडियो से चूके नहीं, वंचित ना रहें। और वीडियो अच्छा लगे तो अपने सभी दोस्तों को, सभी पढ़ने वाले को, सभी जानने वाले को, जिनको भी मैथ सीखने की आवश्यकता है, आप उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। चैनल का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल निःशुल्क है, वीडियो देखना बिल्कुल निःशुल्क है, बस हल्का सा आपका जो नेट का चार्ज है वही आपका होगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। देखिए, आज हम देखेंगे त्रिभुज की कुछ विशेषताएं। तो त्रिभुज की दो मुख्य रूप से विशेषता हैं, वो मैं आज आपके सामने बताने वाला हूँ। क्या विशेषता है? एक तो सबसे पहले सर्वांग समता, सबसे पहले क्या? सर्वांग समता, ठीक है। और एक यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा समरूपता। ये दोनों ही मुख्य विशेषता है, दोनों में थोड़ा थोड़ा फर्क है, इसलिए कई बच्चे कंफ्यूज भी होते हैं। तो वो अगर इस वीडियो को देखेंगे तो उनका सारा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। सर्वांग समता को इंग्लिश में बोलते हैं congruency, ठीक है, और समरूपता को इंग्लिश में बोलते हैं similarity. अब यहाँ पर आप इसको समझो, देखो कॉन्ग्रुएंस का मतलब अलग होता है, सिमिलर का मतलब अलग होता है। हिंदी में अगर मैं सम, सम, समझाऊं आपको तो सर्वांग समता, सर्वांग समता का मतलब है सर्व अंग समता, सर्वांग समता, सर्व अंग समता। और समरूपता का मतलब अगर हम देखें तो सम रूप और ता। अब यहाँ पे देखिए, सर्व का मतलब होता है सभी, अंग का मतलब होता है भाग, और सम का मतलब होता है समान, यानी कि सभी भाग समान, सभी भाग क्या हो, समान हो, तो वो क्या कहलाते हैं, सर्वांग सम कहलाते हैं। और समरूपता का मतलब होता है समान रूप, जिनका रूप एक जैसा हो, जिनका रूप क्या हो, एक जैसा हो, वो क्या कहलाएंगे, समरूप कहलाएंगे। अब यहाँ पर देखिए सभी भाग का समान होने चाहिए, समान का मतलब बिल्कुल बराबर होने चाहिए, एक भी छोटा बड़ा हुआ तो नहीं चलेगा। जबकि यहाँ पर रूप एक जैसा होना चाहिए, अगर कोई चीज़ छोटी बड़ी है तो वो चल जाएगी, छोटी है तो चल जाएगी, बड़ी है तो चल जाएगी, लेकिन उनका रूप है वो एक जैसा होना चाहिए। ये और ये जो विशेषताएं हैं ये केवल त्रिभुज की नहीं है, ये हर आकृति की विशेषताएं हैं। वृत्त की देख लो, चाहे वर्ग की देख लो, चाहे स्क्वायर की देख लो, आयत की देख लो, सबकी यह विशेषताएं हैं। लेकिन मुख्य रूप से त्रिभुज में ही ज़्यादा काम में आती हैं, सवाल वगैरह इसी में आते हैं ज़्यादा, तो हम इसको त्रिभुज की विशेषता के रूप में पढ़ते हैं। अब एक चित्र से मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। देखिए ये एक त्रिभुज है और ये एक त्रिभुज है, बिल्कुल दोनों के सभी भाग बराबर हैं, सभी भुजाएं बराबर हैं, सभी कोण बराबर हैं। तो ये क्या कहलाएगा, ये सर्वांगसम त्रिभुज कहलाएंगे। ये इनमें क्या कहलाएगी, सर्वांगसमता, और ये त्रिभुज आपस में क्या कहलाएंगे, सर्वांगसम। सर्वांगसम जो त्रिभुज होते हैं उनके बीच में हम एक निशान लगाते हैं, उस निशान को हम क्या बोलते हैं, इस तरह से सर्वांगसमता का निशान। नीचे बराबर का निशान है, ऊपर ये लहरिए का सा निशान है, इसका मतलब होता है इन दोनों के सभी भाग क्या हैं, बराबर। ठीक है, और एक हमने यहाँ त्रिभुज बनाया और एक हमने यहाँ त्रिभुज बनाया। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, एक त्रिभुज छोटा है, एक त्रिभुज बड़ा है, लेकिन ये भी त्रिभुज है, ये भी त्रिभुज है, ये भी समबाहु, ये भी समबाहु, इसकी भी सारी भुजाएं बराबर, इसकी भी सारी भुजाएं बराबर, इनके कोण भी आपस में बराबर। तो ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम तो नहीं होंगे, लेकिन ये क्या होंगे, समरूप होंगे, क्योंकि इनका रूप एक जैसा है। तो यहाँ पर जो त्रिभुज समरूप होंगे उनकी इस विशेषता को समरूपता बोलेंगे, इन त्रिभुजों को बोलेंगे समरूप त्रिभुज। तो इनके बीच में जो निशान होगा वो ये आएगा, यानी ये जो लहरिए का निशान होता है इसका मतलब होता है दोनों का रूप एक समान है। अब आप इस निशान को ध्यान से देखिए, ये समरूप है, दोनों का रूप एक समान है, जबकि इस निशान में समरूप का निशान भी है और बराबर का निशान भी है, मतलब ये समरूप तो होंगे ही होंगे, साथ में बराबर भी होंगे। ठीक है, तो ये समरूप भी होते हैं और क्या होते हैं, बराबर भी होते हैं। तो इनको हम बोलते हैं सर्वांगसम त्रिभुज। इनको हम क्या बोलते हैं, सर्वांगसम त्रिभुज। और इनको हम बोलते हैं समरूप त्रिभुज। इनको हम क्या बोलते हैं, समरूप त्रिभुज। तो ये सर्वांगसम त्रिभुज, ये समरूप त्रिभुज। ठीक है, अब यहाँ पर क्या होता है कि जो त्रिभुज सर्वांगसम होते हैं उसके सारे भाग बराबर होते हैं, जो त्रिभुज समरूप होते हैं उनके भाग बराबर नहीं होते। देखिए यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, सर्वांगसम त्रिभुज जो होते हैं उनकी सभी भुजाएं क्या होती हैं, बराबर। सभी भुजाएं क्या होती हैं, बराबर। ठीक है, सभी कोण की अगर बात करें तो उनके सभी कोण भी क्या होते हैं, बराबर। सभी भुजाएं बराबर, सभी कोण भी बराबर। ठीक है, और शीर्ष, अब देखिए शीर्ष तो हमेशा बराबर ही होंगे, चाहे त्रिभुज हो चाहे चतुर्भुज हो, क्योंकि शीर्ष कोई नापने योग्य चीज़ नहीं, शीर्ष केवल बिंदु होते हैं, तो शीर्ष को यहाँ पे नहीं लेते। ठीक है, अब समरूप त्रिभुजों की अगर बात करें तो समरूप त्रिभुजों में सभी भुजाएं बराबर नहीं होती, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि सभी भुजाएं समानुपाती होती हैं। क्या होती हैं, समानुपाती होती हैं।
सर्वांगसम में बराबर होती है, यहाँ पे समानुपाती होती है, यानी एक जैसे अनुपात में होंगी। यहाँ पर सारे कोण बराबर होते हैं, यहाँ पर भी क्या होते हैं, समस्त कोण बराबर होंगे। यहाँ पर भी क्या होंगे, समस्त कोण बराबर, क्योंकि कोण जो होते हैं वो झुकाव का नाप है, इनका भुजाओं की लंबाई से कोई लेना देना नहीं है। तो कोण जो होते हैं वो बराबर होते हैं, भुजाएं क्या होती हैं, अलग अलग होती हैं। तो यहाँ पर कुल मिला के देखिए सभी भुजाएं बराबर, मतलब तीन भुजाएं होगी, सभी कोण बराबर, मतलब तीन कोण हो गए। तो तीन और तीन कुल छह प्रकार की चीज़ें होती हैं जिनसे हम बराबर निकाल करके, या हमें अगर बराबर सिद्ध करना हो या सर्वांगसम सिद्ध करना हो तो इन छह प्रकार की चीज़ों से हम सर्वांगसम को सिद्ध कर सकते हैं। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर सभी भुजाएं समानुपाती होती हैं और समस्त कोण क्या होते हैं, बराबर। अब यहाँ पर समस्त कोण बराबर होते हैं, तीन तो कोण बराबर हो गए और समस्त भुजाएं समानुपाती मतलब तीन भुजाएं समानुपाती होगी। तो यहाँ पर भी तीन और तीन छह प्रकार की चीज़ें होती हैं जिनसे हम इनको समानुपाती सिद्ध कर सकते हैं। ठीक है, जिनसे हम इनको समरूप सिद्ध कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी छह प्रकार, यहाँ पर भी छह प्रकार। अब कुछ वैज्ञानिकों ने क्या करा, इनको अलग अलग नियम दे दिए, क्योंकि क्वेश्चन में हमें या तो सर्वांगसम त्रिभुज दिया जाएगा, अगर त्रिभुज सर्वांगसम दिया हुआ है तो इसका मतलब ये सारे भुजाएं और सारे कोण क्या होंगे, बराबर होंगे। और यदि हमें सर्वांगसम त्रिभुज नहीं दिया हुआ, उसे सिद्ध करना है तो कुछ कोण और कुछ भुजाएं दी हुई होंगी, उन कोणों और भुजाओं को ही हमें देख करके हमें क्या करना पड़ेगा, सर्वांगसम त्रिभुज सिद्ध करना पड़ेगा या निकालना पड़ेगा। इसी प्रकार यहाँ पे भी यदि दो त्रिभुज समरूप दिए हुए हैं तब तो उनकी भुजाएं समानुपाती होंगी और उनके कोण बराबर होंगे। और यदि आपको त्रिभुज समरूप दिया हुआ नहीं है, आपको सिद्ध करना है, निकालना है, तो आपको ये भुजाएं दी होंगी, इनके आधार पे आपको निकाल के ये इनको समरूप सिद्ध करना होगा और आगे क्वेश्चन में जो भी पूछा है उसका जवाब देना होगा। तो यहाँ पर कुछ वैज्ञानिकों ने क्या किया कि कुछ वैज्ञानिकों ने देखा कि सारी भुजाएं और सारे कोण, इसकी अगर बात करें तो सारी भुजाएं और सारे कोण बराबर करने की आवश्यकता हमें नहीं है। यदि हम केवल तीन चीज़ें बराबर कर दें, यदि हम क्या कर दें, इन दोनों में से केवल तीन भाग ही बराबर कर दें, ये जो छः हैं इनमें से केवल हम तीन भागों को ही बराबर कर दें तो हम इन दोनों को सर्वांगसम सिद्ध कर सकते हैं। ठीक है, वो कैसे वैज्ञानिकों ने सिद्ध किया कि क्योंकि तीन भाग जब बराबर होंगे तो बाकी के तीनों भाग भी अपने आप बराबर हो जाएंगे, और छः के छः प्रकार, छः के छः भाग प्रश्न में दिए हुए नहीं होते, तो इन छः के छः को सिद्ध करना पॉसिबल नहीं है। तो केवल तीन भागों के जरिए ही हम इनको कर सकते हैं। तो इस प्रकार वैज्ञानिकों ने कुछ नियम बनाए, उन नियम के नाम मैं आपको यहाँ लिख रहा हूँ, आपने ज़रूर सुने हुए होंगे। पहला है एस एस एस, दूसरा है ए एस ए, तीसरा है एस ए एस और चौथा है आर एच एस। ये ज़रूर आपने सुन रखे होंगे। ये सर्वांगसम के हैं। हमने हमारे इसी वेब सीरीज़ में जो पहला वीडियो बनाया था अपने व्यूअर की डिमांड पे, वो सी पी सी टी रूल का था, उसमें मैंने ये सारा बताया हुआ है। उसमें मैंने ये ऊपर वाली सारी कहानी नहीं बताई, सिर्फ इन रूल के बारे में बताया, congruency के बारे में बताया, क्योंकि उस वक्त व्यूअर की वही डिमांड थी।
तो आप वो वीडियो भी देख लीजिए, आपको ये बात क्लियर हो जाएगी। अदरवाइज इसी वीडियो में या अगले आने वाले वीडियोज़ में ये सारी मैं ये सारी बातें दोबारा आपको अच्छी तरह से बिल्कुल खुल के बताऊँगा। ठीक है, अब यहाँ पर आप एक बात देखिए, एस का यहाँ पे क्या मतलब है, इनका मतलब समझिए। यहाँ पे देखिए एस हुआ, ए हुआ और आर एच हुआ, इनका कुछ मतलब है। एस का मतलब यहाँ पे है साइड, एस का मतलब यहाँ पे क्या है, साइड, और साइड को हिंदी में बोलते हैं भुजा, यानी कि जब आप भुजा को बराबर करोगे तो आपको एस लिखना है। ए का मतलब होता है एंगल, यानी कि कोण, ठीक है। और जो लास्ट वाला है आर एच एस, यहाँ पे आर का मतलब है राइट एंगल यानी समकोण, ये एक अलग ही नियम है, राइट एंगल या समकोण। एच का मतलब कर्ण, हाइपोटेनियस यानी कर्ण, और एस का मतलब साइड यानी भुजा। तो ये केवल सम, सम, ये समकोण त्रिभुज में लगता है, ये रूल अलग है। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, भुजा भुजा भुजा, यदि तीनों भुजा बराबर हैं तो ये नियम, यदि दो कोण और एक भुजा बराबर है तो ये नियम, दो कोण और भी एक, एक भुजा बराबर है तो ये, दो भुजा और एक कोण बराबर है तो ये नियम, और अगर समकोण त्रिभुज की बात है तो ये नियम। ये नियम क्या है, कैसे हैं, इनको हम खुल के अगले वीडियो में समझेंगे, क्योंकि इस वीडियो में हम, मैं दोनों का कंपैरिजन आपको बता रहा हूँ। अगले वीडियो में इसको हम खुल के समझेंगे और उससे अगले वीडियो में हम इसको खुल के समझेंगे। अब यहाँ पर क्या होता है कि ये के ये नियम इसमें भी आते हैं, लेकिन थोड़े से हट के, थोड़े से बदल के, तो उनमें बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं। कैसे, देखिए, तीनों भुजा अगर आप बराबर करोगे तो यहाँ पे ये नियम, यहाँ पे ये नियम होता है, एस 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 बिल्कुल होता है, लेकिन यहाँ पे तीनों भुजाएं बराबर नहीं करनी, यहाँ पे तीनों भुजाएं क्या करनी है, समानुपाती करनी है। यहाँ पर तीनों भुजाएं क्या करनी है, समानुपाती, ठीक है। अब बात आती है ए एस ए नियम की। तो ए एस ए नियम में आप ध्यान से देखो, यहाँ पे दो कोण और एक भुजा है, तो ए एस ए नियम यहाँ पर भी होता है, बिल्कुल होता है ए एस ए नियम भी यहाँ पर। लेकिन यहाँ पर आप एक बात देखिए, दो भुजाएं आपको दो कोण बराबर करने हैं और एक भुजा अनुपाती करनी है। इस नियम को कई बार ए ए एस भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, ए ए एस। यहाँ पर भी इस नियम को कई बार ए ए एस भी बोल देते हैं। तो वैसे तो सही नियम तो ए एस ए ही है, लेकिन अगर आप ए ए एस बोल के सिद्ध कर रहे हो तो भी वो गलत नहीं होगा, क्योंकि एक, एक किसी दूसरे वैज्ञानिक ने ये बात भी सिद्ध की थी कि चाहे आप इस तरह से करो चाहे ये करो, एक ही बात होगी। तो ए ए एस भी यही रूल होता है, ठीक है। अब यहाँ पर इसे ए एस बोलते हैं। अब यहाँ पर एक बात देखो, यहाँ पर भुजाएं समानुपाती करनी है, तो एक भुजा का अनुपात दूसरी भुजा से मैच करोगे तभी तो वो समानुपाती होगा, लेकिन यहाँ पर तो भुजा आप एक ही ले रहे हो, तो इसको एक को लेकर किससे मैच करोगे, तो इसका मतलब ये जो है इसमें सार्थक नहीं है, ये जो है इसमें सार्थक नहीं है, इसीलिए इसमें हम क्या लेते हैं, केवल ए लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक बात देखो, ए और ए मतलब दो कोण आपस में बराबर हो गए, तो जो तीसरा कोण है बचा हुआ वो तो आपस में बराबर होगा ही होगा। जब दो कोण बराबर हो गए आपस में दो त्रिभुजों के, तो तीसरा कोण तो हमेशा बराबर होगा ही होगा। क्यों होगा? क्योंकि तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होना जरूरी है त्रिभुजों में। तो यहाँ पर ए ए जो ए एस ए जो रूल है उसको सिर्फ ए ए रूल बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? सिर्फ ए ए रूल। और इसको कई जगह ट्रिपल ए रूल भी बोल देते हैं। तो ट्रिपल ए बोलो चाहे डबल ए बोलो, क्योंकि ए इस तीसरे ए का तो कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पर ये रूल बन के हो जाता है ए ए, ठीक है। उसके बाद एस ए एस रूल है, ये बिल्कुल यहाँ पे होता है।
और RHS Rule जो है वो यहाँ पर नहीं होता। वो क्यों यहाँ पर नहीं होता? क्योंकि ये ध्यान से देखिए, समकोण कर्ण और भुजा नियम है, ये समकोण त्रिभुज में लगता है, तो समकोण भी एक भुजा है और कर्ण भी एक भुजा है, ठीक है, समकोण भी एक भुजा है, कर्ण भी एक भुजा है और साइड भी एक भुजा है। तो यहाँ पर ये तो एक तरह का कोण है, सॉरी ये भुजा नहीं है, ये कोण है, तो ये भुजा होगी और ये कोण हो गया। तो वास्तव में ये एस एस ए यानी SAS Rule ही है, ये वास्तव में क्या है, SAS Rule ही है। तो यहाँ पर इसको थोड़ा अलग नाम दिया हुआ है बस। तो इसलिए यहाँ पर केवल तीन नियम होते हैं, यहाँ पर इसमें केवल तीन नियम होते हैं। पहला होता है एस एस एस, दूसरा होता है ए ए और तीसरा होता है एस ए एस। इसके अलावा यदि आपको लगे कि कोई नियम होता है तो आप ध्यान से देखना वो इन्हीं नियमों में से होता है। जैसे सपोज मेरे को लगे कि ए ए ए नियम भी तो होना चाहिए तीनों कोणों का, तो तीनों कोणों का नियम इसलिए नहीं होता क्योंकि दो कोण सिद्ध कर दिए तो तीसरे कोण का कोई औचित्य नहीं रह जाता। अब मेरे को लगा कि ए ए एस भी होना चाहिए तो वो तो यही आ गया। अब मेरे को लगा एस ए एस भी होना चाहिए तो एस ए एस यहाँ पे है। तो आप कोई भी ले लो, सिर्फ यही तीन नियम, नियम होते हैं समानुपाती में, ठीक है। और यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ पर देखिए तीनों भुजा ले ली, दो कोण एक भुजा ले ली, दो भुजा एक कोण ले लिया। अब किसी वैज्ञानिक ने कहा या किसी व्यक्ति ने कहा कि मैं तो तीनों कोण वाला ले सकता हूँ, क्या तीनों कोण वाला नियम यहाँ नहीं होता? देखिए यहाँ तीनों कोण वाला नियम इसलिए नहीं होता क्योंकि तीनों कोण यदि बराबर है दो त्रिभुजों में तो जरूरी नहीं कि वो दोनों त्रिभुज बराबर हों, उनकी भुजाएं बराबर हों, अलग-अलग हो सकती हैं, तो इसलिए ये नियम इसमें नहीं लगता। तो इस प्रकार इनके नियम अलग हैं, इनके नियम अलग हैं, इनमें चार नियम हैं, S S S, A S S, A S S A और आर एच एस। इसके अंदर ट्रिपल एस, डबल ए और एस ए एस, ये तीन नियम इसके अंदर है, ठीक है। तीन नियम इसके अंदर होते हैं, चार नियम इसके अंदर होते हैं, और अगर आप कोई और नियम लेना चाहो तो वो हो ही नहीं सकते। तो ये इन दोनों में कंपैरिजन है, यही बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो का आप दो बार तीन बार देखना ताकि ये सारा कन्फ्यूजन आपके निकल जाए। फिर भी अगर आपको कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट में ज़रूर पूछें, मैं आपके सारे कन्फ्यूजन दूर करने का प्रयास करूंगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम इसको ढंग से पढ़ेंगे और उससे नेक्स्ट वीडियो में हम इसको खुलकर ढंग से पढ़ेंगे। और आप हमारा जो पहले वाला वीडियो है सीपीसीटी रूल वाला वो भी देख लीजिए, उससे भी आपको काफ़ी हद तक क्लियरेंस हो जाएगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ जो भी मैंने समझाने का प्रयास किया आपको ज़रूर समझ में आया होगा। ये जो कंपैरिजन जिसमें कन्फ्यूजन होता है वो मैंने आज आपको समझाने का प्रयास किया, ज़रूर आपको समझ में आया होगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्द अगले वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए और वीडियो को सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।